हाय, वेलकम है आप सबको मेरे इस छोटे से यूट्यूब चैनल पर, life is beautiful Shalu's kitchen पर। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक Ash gourd की रेसिपी। तो Ash gourd आप सबको पता ही होगा, यहाँ पर मिलते हैं। Ash gourd की एक बड़ा लौकी जैसे एक वेजिटेबल रहता है हरा वाला, तो मैं आज आपको दिखाती हूँ। तो उसका सब्जी किस तरह बनाए जाते हैं वो मैं बताती हूँ। बहुत ही आसान है, सिंपल सा रेसिपी है, कोई भी इसे बना सकते हैं। और ये जो Ash gourd है केरला साइड में उसको सांभर में डाला जाते हैं और वैरायटी वैरायटी सब्जियां भी बनाए जाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ भी ये शेयर करूं, तो आप भी देखकर ये बनाएं और अपने घर घर पे सबको बना कर दे दीजिए, सबको ज़रूर पसंद आएंगे। तो बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो चलिए जाते हैं किचन की ओर, ज़्यादा टाइम वेस्ट करें, हम जल्दी से जल्दी इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मेरे साथ बने रहेगा आगे तक और ज़रूर अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को ये रेसिपी शेयर भी करना और लाइक भी ज़रूर कर देना फ्रेंड्स। और मेरी पहले की जो वीडियो है, मैंने बनाना चिप्स और बनाना जैगरी, मतलब जैगरी कैंडी वगैरह मैंने डाला था, जैगरी बनाना कैंडी की वीडियो भी है, ज़रूर आप सब देखना वो वीडियो बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। और अपने बच्चे को और सबको बनाकर दे दीजिएगा, सबको ज़रूर पसंद आने वाले हैं। और मेरी वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। अगर आप में से कोई मेरे इस वीडियो पे नए हैं तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना फ्रेंड्स। तो मैं आ गई हूँ अपने किचन की ओर। तो चलिए अभी Ash gourd को हम देखते हैं। ये है Ash gourd, तो आप सबको पता ही होगा। तो ये साउथ साइड में इसे सांभर में डाला जाते हैं और इसे वैरायटी वैरायटी सब भाजियाँ रेडी करते हैं, रेसिपीज़ बनाए जाते हैं। तो मैं आज इसे बनाने वाली हूँ एक स्पेशल भाजी, बने रहेगा मेरे साथ। तो इसका जो अंदर का जो सीड है हमें निकाल देना है और ऊपर का छिलका भी निकाल कर हमें इसे छोटे पीस में कट करना है और वॉश करना है। वॉश करने के बाद आप इसे चॉप करके लेना है छोटे छोटे पीस में। तो चलिए बने रहेगा आगे तक, तो ही आपको पता चलेगा इसे किस तरह बनाए जाते हैं। तो साउथ साइड में इसे बहुत सारा यूज़ किया जाते हैं, ये बहुत ही अच्छा है, अपने शरीर के लिए बहुत ही अच्छा हेल्दी रेसिपी है। तो देखिए सारे Ash gourd को मैंने अच्छे से वॉश किया है और इसे इस तरह से लंबा पीस में कट करके आप इसे छोटे छोटे चॉप करके ले सकते हैं। इसे कभी भी आप ग्रेट करके ना डालिएगा, ग्रेट करेंगे तो आपकी जो Ash gourd है एकदम सी पानी जैसे बन जाएंगे। तो इसको आप इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी अच्छा लगा ना तो आप ज़रूर अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करना फ्रेंड्स। मैं और भी नए नए रेसिपीज़ लेकर आऊँगी जो आपको किस तरह का वेजिटेबल्स या किस तरह का रेसिपीज़ पसंद है मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। तो देखिए इस तरह से स्मॉल स्मॉल पीस में मैंने चॉप किया है इसे।
You know that
और इस तरह से हमने इस सारे Ash gourd को चॉप कर लिया है। तो अभी हम इसके लिए एक मसाला रेडी करेंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज़ के प्याज और स्मॉल साइज़ के प्याज भी मैंने लिया है और हमें चाहिए एक टीस्पून लहसुन, हरी मिर्च और नारियल। तो हम इस चारों चीज़ों को डालकर अच्छे से ग्रेट करके ले लेंगे। तो नारियल, स्मॉल ऑनियन और लहसुन और हरी मिर्च और बड़े प्याज को हमें पेस्ट नहीं करना है। तो अभी हम इस पर ऐड कर लेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर और इसे दरदरा हमें पीस कर लेना है। तो चलिए अभी स्टव ऑन करते हैं, अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उस पर मैंने कोकोनट ऑयल यूज़ किया है और मैंने एक टीस्पून राई ऐड किया है। और राई ऐड के, ऐड करने के बाद हमें प्याज भी ऐड कर लेना है, जो हमने साइड पर रखा था ना, दो मीडियम साइज़ की प्याज, उसे हमें अच्छे से सोटे करके ले लेंगे और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, कभी भी आप साउथ की जो रेसिपी बनाना चाहते हो तो कोकोनट ऑयल में बनाना कोशिश कीजिएगा। अगर आपको कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप सनफ्लावर ऑयल से भी बना सकते हैं। तो देखिए, हमने Ash gourd को भी इस पर ऐड किया है और हल, आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी ऐड किया है और अच्छे से मिला देंगे और इसे हमें ढककर पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। ये जल्दी से पक जाएंगे, ज़्यादा देर नहीं लगता है इसे पकने के लिए। तो देखिए, पाँच मिनट होने के बाद हम इसे खोल कर देखा है, ये अच्छे से पक चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इस पर जो हमने ग्रेट करके रखा था, दरदरा पीस के रखा था नारियल, वो डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे और हमें पाँच मिनट से ढक कर रखेंगे ताकि सारे जो मसाला है अच्छे से Ash gourd में मिल जाए और बहुत ही टेस्टी बने। तो ये जो रेसिपी है फ्रेंड्स, आप राइस के साथ इसे ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है राइस के साथ। तो देखिए अच्छे से बन चुका है। अभी हम थोड़ा सा नमक इस पर ऐड कर लेंगे। तो आप नमक और हरी मिर्च आपके हिसाब से डालिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए बहुत ही टेस्टी और यम्मी Ash gourd की सब्ज़ी यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा। अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को ज़रूर शेयर करना। तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नए नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.